नमस्कार, मैं आरडी भारती और आप देख रहे हैं बिहारी सुल्तान। सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि जो उत्तराखंड में जो त्रासदी हुई, जो घटनाएं हुई, उसके लिए बिहारी सुल्तान परिवार पूरी संवेदना प्रकट करती है। और हमारे किसान नेता राकेश टिकैत जी ने तो यहाँ तक कह दिया कि हम उन आपदा राहत कार्यों में अपने किसान संगठनों के साथ सरकार को समर्थन दे रहे हैं, सरकार के कार्यों का समर्थन दे रहे हैं, हर जगह हम सहयोग में खड़े हैं। Bahujan Samaj पार्टी की नेता राष्ट्रीय अध्यक्ष बसपा के बहन मायावती जी ने भी संवेदना प्रकट की है। पूरा देश शोकाकुल है इस बात से कि जो ऋषि गंगा प्रोजेक्ट बिल्कुल पूरी तरह से वॉश्ड आउट हो गया और ग्लेशियर फटने से ये घटना हुई, अचानक बाढ़ आ गई चमोली डिस्ट्रिक्ट में जो कि उत्तराखंड में है, और वहाँ पर इतनी बड़ी त्रासदी हुई, सात आठ बॉडी तो रिकवर कर दिए गए थे उस समय तक जब तक हमें खबर मिली, बाकी सौ डेढ़ सौ लोगों की लापता होने की खबर है। अब प्रश्न यह उठता है कि इस आपदा की घड़ी में हम सब उनके साथ हैं। और मैं आपको उत्तर प्रदेश की खबर की तरफ ध्यान आकृष्ट करना चाहता हूं, उधर आपको ले जाना चाहता हूं कि जो उत्तर प्रदेश में बसपा कार्यकर्ताओं ने मांग किया है, और मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि पिछले एक डेढ़ साल से जब से लॉकडाउन शुरू हुआ था, कोरोना संकट आया हमारे देश में, बहन मायावती जी दिल्ली में थी और दो तीन दिन पहले वह लखनऊ पहुंची हैं और पूरे उत्तर प्रदेश के पचहत्तर जिले से बसपा कार्यकर्ताओं ने एक मांग किया है बहन मायावती जी से और साफ-साफ हमसे कहा कि हम मीडिया के माध्यम से बहन जी तक अपनी आवाज़ पहुंचाना चाहते हैं। Bahujan Samaj पार्टी के कार्यकर्ताओं की मांग है और मैं उनके नेताओं के जो जवाब हैं, जो बता रहे हैं, वह भी मैं बताऊंगा, क्योंकि मीडिया का मुख्य कार्य यही है कि संवाद करवा देना दोनों पक्षों के बीच। बहन मायावती जी से जो मांग कर रहे हैं बसपा कार्यकर्ता कि वो लखनऊ से वापस दिल्ली तब तक ना जाए जब तक बसपा का दो हज़ार बाईस मिशन पूरा नहीं हो जाता। दूसरी मांग यह है बसपा कार्यकर्ताओं के सामने रूबरू हों, लोगों के हालचाल जाने, लोगों से संवाद करें कि हम कितना काम करते हैं। हम जमीन को पूरी तैयार कर चुके हैं, पूरे उत्तर प्रदेश में बसपा का माहौल बन चुका है। बहन मायावती जी का आशीर्वाद चाहिए, वो हमें खड़े होकर हमारे कार्यों की सराहना करें, समीक्षा करें और देखें कि हम कितना काम किए हैं। यहाँ तक उत्तर प्रदेश के भाईचारा कमेटी के लोगों ने भी ये मांग रख दी है कि बहन जी भाईचारा कमेटी के जो कार्यकर्ता है, जो काम कर रहे हैं, उनकी एक बार परेड करवा ले, आमने सामने देख ले कि सर्व समाज कितना उनके पार्टी से जुड़ा है। रही बात ये, इनके बड़े बड़े जो नेता हैं जो इनको कान में कह देते हैं जाकर कि भाईचारा कमेटी मजबूत हो गई है, काम हो रहा है जमीन पर, यह सब खोखली बातें हैं। हम काम करते हैं, हमें पता होता है। और सर्व समाज ने एक मांग और कर दिया कि तालियां दोनों तरफ से बजती है, सर्व समाज या आप ये कह लीजिए सवर्ण अगर Bahujan Samaj पार्टी के हिस्सा हैं तो उनको उतना ही सम्मान चाहिए जितना कि बहुजन नेताओं को मिलता है Bahujan Samaj पार्टी में। हम भी सम्मानित महसूस करें कि बसपा में गए तो वहां पर हमें भी कुर्सी दी गई, सम्मान की निगाहों से स्वागत किया गया। हम अगर इस तरह से दिखेंगे कि बेगाने की शादी में अब्दुल्ला दीवाना, तो इस तरह से भाईचारा कमेटी मजबूत नहीं होती है। हम सब काम कर रहे हैं, बसपा के साथ है, बस बहन जी का आशीर्वाद चाहते हैं। वो हमसे पूछें कि भाईचारा कमेटी में कहाँ कहाँ से समस्या है और किन किन क्षेत्रों में समस्या है। हम उनके सामने रूबरू होना चाहते हैं, किसी बड़े नेताजी के थ्रू नहीं बल्कि डायरेक्ट बहन जी बैठ जाएं और परेड ले लें कि भाईचारा कमेटी के जितने भी कार्यकर्ता हैं उनको बुला लो, एक बार हम देख लेते हैं। बहन जी जब से दो तीन दिन पहले से लखनऊ आई है, पूरे उत्तर प्रदेश में बसपा कार्यकर्ताओं में यह न्यूज करंट की तरह फैल गई है और सब के सब अपनी अपनी बातों को बहन मायावती जी तक पहुंचाना चाहते हैं। जो बसपा के नेता हैं उनका कहना यह है कि बहन जी आई ही इसलिए है कि 2022 का जब तक मिशन पूरा नहीं हो जाता, इलेक्शन खत्म नहीं हो जाता, तब तक बहन जी लखनऊ छोड़ने वाली नहीं है। और बहन मायावती जी पूरे 75 जिले में जो भी विधानसभा कमेटी है, जो भाईचारा कमेटी है, जो मंडल कोऑर्डिनेटर हैं, सबकी समीक्षा करेंगी और जो जमीन पे जो कार्यकर्ता काम कर रहे हैं उनसे लेकर बड़े स्तर के नेताओं तक सबकी खुद समीक्षा करने वाली है। इसलिए कार्यकर्ताओं को इसमें किसी प्रकार की कोई संदेह नहीं होनी चाहिए। जाहिर सी बात है, जब भी कोई कार्यकर्ता काम करता है किसी भी दल में, वह पारितोषिक की उम्मीद रखता है और पारितोषिक यही है कि बहन मायावती जी का उन्हें डायरेक्ट आशीर्वाद मिले, डायरेक्ट उनके नज़रों में आना वो चाहते हैं और हर किसी की यही इच्छा होती है। बहन मायावती जी अपने ट्विटर हैंडल के माध्यम से या किसी भी प्रकार से यह संदेश दे दे अपने कार्यकर्ताओं को कि वो आई ही इसलिए है लखनऊ ताकि जो है सारे के सारे बसपा कार्यकर्ताओं के कार्यों की वो समीक्षा कर सकें, जान सकें, हालचाल जान सकें। और हो सकता है कि पूरे 75 जिले में एक एक करके वो घूमकर कार्यकर्ताओं को देखेंगी भी। ये तो बसपा नेताओं का कहना है। अब रही बात ये कि 2022 के चुनाव जब होगा तो कैसा होगा, ये सबसे बड़ा मूल प्रश्न है। मैं आपको बताऊं कि जो हमने पाया है, राकेश टिकैत जो किसान नेता है, वो Bahujan Samaj पार्टी के तरफ ज्यादा झुके नजर आते हैं। रही बात ये, आम आदमी पार्टी इन किसान आंदोलन में किसानों को लपक लेना चाहती है। रही बात ये, समाजवादी पार्टी वह भी लपकना चाहती है। कांग्रेस ये चाहती है कि मैं अपनी चुनावी जमीन तैयार कर लूं, जबकि शुरुआती दौर से बहन मायावती जी अपने ट्विटर हैंडल के माध्यम से केंद्र सरकार के सामने अपनी सारी मनः स्थिति, अपनी मांग रखती रही हैं और हमेशा किसानों का समर्थन किया है। अब देखना यह है कि Bahujan Samaj पार्टी के जो बड़े नेता हैं, जो कार्यकर्ता हैं, इन तमाम किसानों के दिलों में कितनी जगह बना पाते हैं। 2022 में कितने प्रतिशत किसान इनके साथ आते हैं। क्या खुलकर अगर सबके सब साथ दे दें तो 2022 में Bahujan Samaj पार्टी को उत्तर प्रदेश की सत्ता में आने से कोई नहीं रोक सकता। अब मूल प्रश्न यह है कि किसान आंदोलन केवल गाजीपुर बॉर्डर, जो कि गाजियाबाद में है, वहीं तक सीमित नहीं है। उत्तर प्रदेश के पूरे 75 जिले में यह फैला हुआ है। किसानों के दिमाग में और दिल में यह बैठ गया है कि भाजपा उनके खिलाफ काम कर रही है, तो कौन उनके साथ में है, किसने उनका जो है हक देने की कोशिश की। तो Bahujan Samaj पार्टी के कार्यकर्ता एवं नेताओं को चाहिए कि किसानों के दिलों में जगह बनाने के लिए अपनी अपनी कार्य योजना शुरू कर दें। जो भी नुक्कड़ सभा जो करना है ये जाकर करना शुरू कर दें, तब जाकर 2022 में पूरे के पूरे जो किसान जो समिति है, जो किसान का पूरा समाज है, वो बसपा के साथ जुड़ जाएगा। आपको मैं यकीन दिला देता हूं कि किसान आंदोलन और जो किसानों का मुद्दा है, इसमें किसी प्रकार का कोई जाति धर्म का मसला नहीं है। यहाँ पर हक और हुकूक की लड़ाई है। और अगर Bahujan Samaj पार्टी इन किसानों का हक देने के लिए तैयार है तो जल्दीबाजी में कोई न कोई इनके लिए 4-6 घोषणा पत्र के पॉइंट उजागर कर दे, ताकि किसानों को लगे, वो समझ सकें और 2022 तक तैयार हो सके कि अगर उत्तर प्रदेश में बसपा का शासन आता है तो किसानों को क्या-क्या मिलेगा। क्या वो जो 74-75 दिन से जो आंदोलनरत हैं, क्या बसपा के शासन में पूरी रिलीफ मिलेगी? क्या गन्ने का जो पर्ची है वो टाइम से मिल जाएगा? क्या जो उनका इनकैश है, जो उनका मूल्य है, वो समय से मिल जाएगा ये शुगर मिल से? ये सारी मांग है किसानों की। किसानों की हालत बहुत दयनीय है और बसपा को यह पॉइंट क्लियर करना पड़ेगा। अगर 2022 की फतह जीतनी है तो, अगर इस रन को जीतना है तो किसानों के लिए कुछ न कुछ बोलना पड़ेगा कि उनके लिए वो क्या करने वाले हैं। आप बने रहिए बिहारी सुल्तान चैनल पर। हम फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।